हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। JSSC CGL में देखिए किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर मैं बात करूं 21 नौ 2024 यानी कि 21 सितंबर को कैसा क्वेश्चन पूछा गया था, इस वीडियो में हम लोग उसे देखेंगे, डिस्कस करेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन सीजीएल में पूछा जा रहा है। तो देखिए मैं आपके लिए पीडीएफ को ओपन कर लेता हूँ और ये पीडीएफ अगर आपको भी लेना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वो पीडीएफ आपको वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। राज्यपाल के द्वारा शपथ या फिर प्रतिज्ञान लेने का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद बहत्तर, अनुच्छेद 124, अनुच्छेद एक सौ उनसठ, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, इनमें से आप देख सकते हो। तो देखिए अनुच्छेद तीन सौ छप्पन क्या होता है, जब राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है राज्य में वो होता है। आगे देखिए, अभी फिलहाल क्वेश्चन का आंसर नहीं देखेंगे, सिर्फ और सिर्फ जो है रिव्यू करके क्वेश्चन किस तरह के पूछे जा रहे हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या था, ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो यहाँ पे संशोधन है, यहाँ से आप चीजों को देख पाओगे। निम्नलिखित में से कौन सी समिति भारत में पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित नहीं है? तो देखिए बलवंत राय मेहता तो सबसे पहले थे यहाँ पर। तो इन चारों में से कौन सी समिति जो है किसी और काम के लिए बल्कि पंचायत राज के लिए नहीं चुनी गई थी, नहीं वाला क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछ लिया गया था। वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद है? बिहार में है, महाराष्ट्र में है, इसी तरह से कितने और राज्यों में है ये आपको बताना था। क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ेंगे। लोकसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? तो भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश या फिर लोकसभा अध्यक्ष को, इसका जवाब आपको देना है। आगे देखिए भारत के एक और बात, आप इस वीडियो को जहां से भी देख रहे हैं और आपका एग्जाम जहां से भी हो वो आप नीचे कमेंट करके जरूर लिखिएगा। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए देवघर से बना रहा हूं। तो चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ेंगे। अगला सवाल देखिए क्या है। और एक और बात, जिनको आंसर पता है सीक्वेंस वाइज जो है वो आंसर भी लिखते जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है, भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची के संघ सूची में निम्नलिखित में से कौन सा विषय आता है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख पाएंगे, इसका आंसर आप लोग नीचे करेंगे। अगला सवाल देखिए question number seven, global economic prospect के रिपोर्ट में जो है ये रिपोर्ट जो है कौन प्रकाशित करता है, ये आपको नीचे बताना है। विश्व बैंक, वर्ल्ड व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ या फिर विश्व आर्थिक मंच। अगला सवाल देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सा देश काला सागर से सीमा साझा नहीं करता है? तो ये रसिया यूक्रेन वॉर से देखिए इनडायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछ लिया गया है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है? हुमायूं नामा, गुलबदन बेगम, किताब उल अहला इब्न बतूता, पादशाह नामा अबुल अब्दुल हामिद लाहौरी, किताब उल हिंद अबुल फजल। तो ये आप इसका आंसर नीचे कमेंट में करिएगा। अगला है, अनुव्रत की अवधारणा का समर्थन किसके द्वारा किया गया है? निम्नलिखित में से फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से विकल्पों का जो है आपको सही से जो है मिलान करना था। लोथल में क्या मिला था, कालीबंगा में, धौलवीरा में, बनावली में क्या मिला था, ये आपको बताना था। निम्नलिखित में से कौन सा शासक वंश और उसकी राजधानियों से मिलान नहीं करता है, ये आपको बताना था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल नहीं है? छऊ, थेयम, कालबेलिया, इसके बारे में आपको बताना है। कालबेलिया वैसे राजस्थान का जो है नृत्य है, छऊ झारखंड का नृत्य है और बंगाल में भी ये किया जाता है। कश्मीर में कनिष्क के संरक्षण में चौथी बौद्ध संगति का जो है आयोजन हुआ था, उसके उपाध्यक्ष कौन थे, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत की संविधान सभा का गठन किसके तहत किया गया था? अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस भारतीय शासक ने आधुनिक तर्ज पर विदेशों में दूतावास स्थापित किए थे? इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन यानी कि भारतीय सुधार संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? निम्नलिखित में से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून को तोड़ने के लिए मालाबार तट पर मार्च का आयोजन किया था? जोजिला दर्रा कहाँ पर स्थित है? मेट्रो रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस, आरावली पर्वत भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है, यह किन राज्यों में फैली हुई है, इसके बारे में आपको बताना था। वनस्पतियों के संरक्षण की इन सीटू विधि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थल नहीं है? बायोमैग्निफिकेशन यानी कि जैव आवर्धन का अर्थ क्या है, यह आपको बताना था। निम्नलिखित में से कौन सा जल निकायों के यूट्रिफिकेशन से संबंधित नहीं है? किसी उत्पाद के बाजार मूल्य पर पहुंचने के लिए उत्पाद की कारक लागत से निम्नलिखित में से क्या जोड़ा जाना चाहिए? इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई थी, यह आपको बताना है। यदि आरबीआई कैश रिजर्व का अनुपात कम करता है तो ऋण सृजन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? भारत में गरीबी का अनुमान लगाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा शहर यूनेस्को विश्व संस्कृति शहर जो मंच का है हिस्सा बनने वाला प्रथम भारतीय शहर बन गया है, इसके बारे में आपको बताना था। भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित परमाणु सक्षम पनडुब्बी का नाम क्या है, ये बताना था। ब्लैक लंग रोग जो है किन लोगों में होता है, ये पूछा गया था। निम्नलिखित में से कौन सा शरीर का सबसे अंतःस्रावी ग्रंथि है, ये पूछा गया था। सिनकोना किस भाग से प्राप्त होने वाला जो है ये क्या है, दवाई है, तो सिनकोना मलेरिया में उपयोग में लाया जाता है। नेत्रदान में आंख के किस भाग का जो है प्रत्यारोपण किया जाता है? एक हाइबरनेटिक मेढक किस जो है सांस जो है वो कैसे लेता है? अगला सवाल है देखिए, कई पक्षियों के मधुर ध्वनि उनके छाती के भीतर गहरे दबे एक रहस्यमयी अंग से आती है। पक्षियों के ऐसे स्वर बक्से को क्या कहा जाता है? सिलिका जेल युक्त एक छोटा पाउच अक्सर गोली या पाउडर के रूप में दवा के बोतलों में पाया जाता है। इसका क्योंकि सिलिका जेल होता है तो ये बैक्टीरिया को मारता है, कीटाणु और बीजाणुओं को मारता है, इसके बारे में सवाल पूछा गया था। अगला सवाल देखिए, तालाबों और कुएं में निम्नलिखित में से किसकी रिहाई बच्चों के मच्छरों के नियंत्रण में मदद की जाती है, इसके बारे में सवाल पूछा गया था। डोडो एक उड़ान रहित पक्षी है, आईयूएनसी के अनुसार इसे किस वर्ग में रखा गया है? तो देखिए अगला सवाल देखिए फिर बता देता हूं मैं। सब्जियों और फलों में लाल, गुलाबी, नीले, बैंगनी रंग किस वर्णक के कारण पाए जाते हैं? पीतल हवा की उपस्थिति में किस गैस के कारण जो है विरंजित हो जाता है? श्रेया ने छह आवश्यक पोषक तत्वों को दो श्रेणी में वर्गीकृत किया है। कौन सा पोषक तत्व गलत वर्गीकृत कर दिया गया है, ये आपसे पूछ लिया गया है। पौधे का कौन सा भाग हमें केसर देता है? निम्नलिखित में से किस तत्व के लवण आतिशबाजी को रंग प्रदान करते हैं? जो आप पटाखा फोड़ते हो उसमें कलर आता है, किसके कारण आता है? क्यूरी बिंदु वह तापमान है जिस पर क्या होता है, इसके बारे में बताना था आपको। एंटासिड निम्नलिखित में से किस क्षार का उपयोग किया जाता है? पेट्रोल की गुणवत्ता किस किसमें व्यक्त की जाती है? फलों के रस के संरक्षण में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? अगला सवाल देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किस यौगिक का उपयोग अग्निरोधक कपड़े बनाने के लिए किया जाता है? चूहे के जहर में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? अब देखिए मैथ के सवाल हैं, मैथ के सवाल को आप देख लेना, मैं थोड़ा सा इसे जो है स्किप कर दूंगा ताकि ताकि आपका टाइम वेस्ट नहीं हो, ठीक है। सिर्फ जीके वाले सवाल को मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। मैथ के क्वेश्चन वैसे आप देख सकते हो, एलसीएम एचसीएफ से क्वेश्चन पूछा गया था, साधारण ब्याज से, त्रिभुज से सवाल पूछा गया है, वृत्त से सवाल पूछे गए हैं। इसके अलावा जो है आपको यहाँ पे मेंसुरेशन के बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब आदमी देखो यहाँ पे चाल और दूरी का समय क्वेश्चन पूछा गया था, स्पीड और डिस्टेंस वाला समय, और टाइम एंड वर्क से भी सवाल पूछा गया है, ठीक है। अब आगे देखिए रीजनिंग के सवाल इस तरह से बने थे, इसे भी आप देख लोगे। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन पूछा गया था। अब आगे देख लेते हैं कुछ और क्वेश्चन को। क्वेश्चन कुल मिलाकर जो है ईजी ही पूछे गए थे। ये रहा मैथ्स का सवाल, ये फिर से एक बार रीजनिंग का सवाल आप यहाँ से देख पाओगे। अब देखिए अगला सवाल देखिए कंप्यूटर के लिए है। कंप्यूटर और कीबोर्ड के बीच संचार में डैश शामिल होता है। निम्नलिखित में से कौन सा टॉप डाउन भाषा है? वेबसाइट या वेब सामग्री देखने के लिए वेब सर्वर का उपयोग करते समय क्लाइंट क्या भेजता है? निम्नलिखित में से कौन सी वेबसाइट का नाम उसके आईपी पते को सही ढंग से जोड़ता है? आप कहां से ईमेल एक्सेस करने की सुविधा जो है आपको कहां से मिलती है, ये पूछा गया है। निम्नलिखित में से डेटा पदानुक्रम में सबसे छोटे से क्रम में क्या था, ठीक है। पावर लॉस होने पर डेटा स्टोरेज या फिर रिटेंशन को क्या कहा जाता है? अगला सवाल देखिए, word processing program, spreadsheet program, photo editing और डेटाबेस प्रोग्राम किसके उदाहरण हैं? रैम कहां पर स्थित होता है? यदि किसी कंप्यूटर या अन्य किसी सिस्टम का डेटाबेस सेवा प्रदान करता है तो उसे क्या कहा जाता है? यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? ये मैं आपको बताऊं, जब मैं पिछले बार Current Affairs पढ़ा रहा था या फिर कोई एक वीडियो अपलोड करा था, वहां से आपसे पूछा था ये क्वेश्चन। कैसिडिटी के बारे में क्या सही है ये आपको बताना था। गूगल के द्वारा एआई टूल का नाम क्या है ये आपको बताना था, ठीक है। इसका आंसर शायद जेमिनी ही होगा। चैट जीपीटी अलग कंपनी के द्वारा किया गया है। नेटवर्क पर प्रत्येक डिवाइस द्वारा संदेश को संसाधित करने से पहले रखने के लिए आवश्यक समय को क्या कहा जाता है?
इनमें से कौन सा हार्डवेयर डिवाइस इंटरनेट पर ट्रैफिक निर्देशन फंक्शन के लिए उपयोग में लाया जाता है? एमएस एक्सेल में माइक्रो मैक्रो प्रोग्राम लिखने के लिए कौन सी भाषा का इस्तेमाल किया जाता है? भीम एप्लीकेशन जो है किसने लॉन्च किया या किसने डेवलप किया है इसे? निम्नलिखित में से कौन सा जो है एक एजुकेशनल सॉफ्टवेयर है, इसके बारे में आपको बताना है। वर्तमान में कौन सबसे तेज भारतीय सुपर कंप्यूटर है, यानी कि भारत का सबसे कम तेज सुपर कंप्यूटर का नाम आपको बताना था। योजना आयोग उन्नीस सौ नवासी के रिपोर्ट में वर्गीकृत कृषि जलवायु के क्षेत्र में झारखंड किस क्षेत्र में आता है? अब झारखंड के क्वेश्चन आ गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक तीरंदाज नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार मुख्य रूप से अविवाहित लड़कियों के द्वारा मनाया जाता है? यानी कि लड़कियां जो है जो मैरिड नहीं है वो पूछा गया है आपसे, ठीक है। तो यहाँ पे एक कर्मा नहीं है, इसे आप ध्यान में रखिएगा। बोकारो स्टील प्लांट किसकी मदद से बनाया गया है, किस देश की मदद से बनाया गया है, ये सवाल है। निम्नलिखित में से कौन सा पहला ईसाई मिशन झारखंड आया था? रोहिणी देवघर में उन्हें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान किस अंग्रेज मेजर की हत्या स्थानीय सैनिकों के द्वारा की गई थी? तिलका मांझी को भागलपुर में कब फांसी दी गई थी? लांस नायक अल्बर्ट इक्का को इनमें से किस युद्ध में लड़ते हुए जो है वीरगति प्राप्त हुआ था? निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही है? दसम जलप्रपात रांची में है, ये बिल्कुल सही है, तो यहाँ पे आपको ये बताना था। जे बारथोलोमेव किस छात्र के कॉलेज के छात्र थे? अंग्रेजों ने भूमिज विद्रोह को का नाम जो है क्या दिया था? ब्रिटिश सरकार ने बिरसा मुंडा को जेल में हुई मृत्यु का कारण क्या बताया था? बसिया थाना के कुम्हारी गांव में जूरी पंचायत के सदस्यों को संबोधित करते हुए तेलंगा खड़िया को जो पुलिस ने गिरफ्तार कर दिया था, उसके पश्चात उन्हें किस जेल में कैद करके रखा गया था? निम्नलिखित में से किसने बिरसा मुंडा को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान की थी? मुंडा जनजाति की महिलाओं के द्वारा पहने जाने वाले वस्त्रों को क्या कहा जाता है? संथाली लिपि ऑल चिकी का जो आविष्कार है किसके द्वारा किया गया था? संथाल युवा छात्र जो छात्रावास है उसे क्या कहा जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है मिलान वो गलत है? देखिए बाबा ना बैद्यनाथ मंदिर देवघर में है, बासुकीनाथ दुमका में है, हल्दी घाटी मंदिर कहाँ पर है, जगन्नाथ मंदिर कहाँ पर है। इनमें से तो दो ऑप्शन करेक्ट हैं, ये बाकी के दो में आप देख लेना। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान एक राष्ट्रीय स्कूल की स्थापना की गई थी, कहाँ पर की गई थी ये बताना था। पाकुड़ से संबंधित जिन्हें वहाबी आंदोलन के दौरान आजीवन कारावास हुआ था उसका नाम आपको जो है यहाँ पे बताना है। निम्नलिखित में से किन स्थानों में किंगफिशर पक्षी पाए जाते हैं? सुधीन्द्र नारायण सिंह को किस कला से जो है जोड़ा जाता है या किस कला से वो जुड़े हुए व्यक्ति थे? असुर जनजाति में मृत शरीर को कहां पर दफनाया जाता है? पंचायती राज अधिनियम 2001 के अनुसार झारखंड में आदिवासियों की अवैध रूप से बेची गई भूमि को बहाल करने की जिम्मेदारी किसे दी गई है? किस पेंटिंग में देवी का चित्रण है? झारखंड के किस स्थान से कर्क रेखा गुजरती है?
छोटा नागपुर में निम्नलिखित में से कौन से आदिवासी नेता संविधान सभा के सदस्य रहे थे? कौन सा जिला बाटने जलाशय परियोजना से जुड़ा हुआ है, ये सवाल था। झारखंड में आदिवासी जनजातियों के फूलों का त्यौहार का नाम क्या है? वन अधिकार अधिनियम के अनुसार शीर्षक अधिकारियों के तहत दी गई भूमि के स्वामित्व का अधिकतम सीमा क्या है? क्वेश्चन नंबर 140 था। अगले क्वेश्चन 141 की ओर बढ़ेंगे। उधवा जल पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में है? झारखंड के किस नृत्य ने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है ख्याति प्राप्त की है? संथाली, मुंडारी हो खड़िया भाषा मुंडा भाषा परिवार से संबंधित है, जबकि ओरांव, कोरवा और पहाड़िया जो है किससे संबंधित है? किस संगठन का नाम बदलकर आदिवासी महासभा कर दिया गया है? वित्तीय वर्ष 2024-2025 में झारखंड के लिए अनुमानित जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद है जीएसडीपी के स्थिर मूल्यों पर जो है वृद्धि दर क्या होगी, ये पूछा गया है। झारखंड के किस जिले में तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम यानी कि टीटीडी जो है तिरुपति बालाजी मंदिर के प्रतिकृति को बनाने की घोषणा की गई है, कहां पर बनाया जाएगा? तेनुघाट तापीय विद्युत स्टेशन की जो क्षमता है वो क्या है, ये आपको बताना था। पीएम यानी कि Ayushman Bharat health infrastructure mission के तहत दो नर्सिंग कॉलेज कहां पर बनाए जा रहे हैं? मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना जो है राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले युवाओं को मुफ्त कोचिंग प्रदान करती है। इसमें छात्रों को प्रति माह कितना जो है स्टाइपेंड मिलता है, यानी कि कितने छात्रवृत्ति के रूप में पैसा मिलता है। कोयला मंत्रालय ईस्टर्न कोलफील्ड यानी कि ईसीएल भूमिगत कोयला गैसीकरण यानी कि यूसीजी के लिए एक पायल, पायलट परियोजना का जो है संचालन किया जा रहा है। कहां पर किया जा रहा है? झरिया कोयला ब्लॉक में, जामताड़ा में, गिरिडीह में या फिर नॉर्थ करनेरा कोयला ब्लॉक में, इसके बारे में बताना था। तो पूरी वीडियो अगर आपने देख ली है तो नीचे कमेंट करके जय हिंद जरूर लिखिएगा। चलिए मिलते हैं अगला जो और भी आपका अगर खोटा है तो उसका भी वीडियो का जो है पीडीएफ वगैरह मैं इंतजाम करने की कोशिश करता हूँ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a good day.